हेलो बच्चों, welcome to Dj nath creation. So आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.3 का नंबर 3। सो एज यूजुअल हम 1 एंड 2 पहले से सॉल्व कर चुके हैं एंड अगर उसका वीडियो चाहिए तो ऊपर इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो। सो, बात करते हैं number 3। So this is number 3। तो नंबर 3 क्या बोला गया है कि अगर दो नंबर को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिलेगा, 1। If two product, if the product of two whole number is 1, अगर दो होल नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो आता है कितना हम लोग का 1। So both the number should be equal to 1। क्या दो ही नंबर 1 होना चाहिए? क्या दो नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे क्या 1 होना चाहिए या किसी एक में 1 होने से भी चलेगा? ओके, सो हमें पता है जब हम 1 के साथ कोई दूसरा नंबर अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो वही सेम नंबर ही आता है। फॉर एग्जाम्पल, तो ये एज यूजुअल लिखोगे अपने कॉपी में, ओके, जितना भी थियोरेटिकल पार्ट्स है एंड जो भी एग्जाम्पल्स में बताया जा रहा है। सो एग्जाम्पल्स में लिखोगे 1 into 1 is equal to 1 as we know this, and 1 into 7 करने से 1 7 जो कितना आएगा 7। तो हमें क्या बोला गया है, product of two whole number is 1। तो दो नंबर को मल्टीप्लाई करने से कितना आना चाहिए, 1 आना चाहिए। तो 1 आएगा कैसे ना, अगर 1 इंटू 1 करेंगे तभी जाके ये हम लोग का क्या आएगा, 1 आएगा। So therefore hence it is clear that if the product of two whole number is 1, both the number being multiplied have to be 1. So अगर हम 1 इंटू 1 लेंगे तभी हम लोग का क्या आएगा, 1 आएगा। अगर दूसरा किसी नंबर के साथ 1 को मल्टीप्लाइड करेंगे तो 1 नहीं आएगा। Okay, got it. Next number 4 के तरफ बढ़ते हैं। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर सकते हो। We will solve your queries as soon as possible and don't forget to subscribe our channel Dj nath creation. Next क्या बोला है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी में सबसे पहले ये फॉर्मूला बहुत मायने रखता है। ये फॉर्मूला को तुम्हें याद रखना है बच्चों, A into B plus C. So ये ए को अगर बी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, ए बी प्लस ये ए को अगर सी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए सी। सो फॉर्मूला आएगा A into B plus C is equal to A into B plus A into C, A B plus A C. तो ये है हम लोग का डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो हमें यहाँ पर क्या बोला गया है ना, सी कि फर्स्ट नंबर है 728 इंटू 101। तो देखो 728 को राउंड अप करना इजी रहेगा या 101 को राउंड अप करना इजी रहेगा?
सो यूजुअली जनरली क्या होगा ना, 101 को राउंड अप करना इजी रहेगा क्योंकि 100 प्लस 1 ये इजी होगा। 728 बोलने से 700 प्लस 28 हो जा रहा है, तो ये काफ़ी दिक्कत होगा, ये इजीली हो जाएगा। तो हम लोग 101 को कैसे लिखेंगे ना, बी प्लस सी मेथड में लिखेंगे, 100 प्लस 1 लिखे। आफ्टर दैट हमें क्या करेंगे ना, A into B plus C pattern में से अरेंज कर लेंगे। तो अरेंज कर ले 728 इंटू हंड्रेड प्लस वन। अभी ये 728 को एक बार मल्टीप्लाई करना है 100 से और एक बार मल्टीप्लाई करना है 1 से। सो 728 into hundred, 728 into one, 728 into hundred करने से कितना आया, 72800, 728 वन जा 728, दोनों को ऐड कर देंगे। दोनों को ऐड करने से आंसर कितना आया ना, 73528, that is 73,528। Okay, next bit B. अगर कहीं पर कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो बच्चों, and don't forget to subscribe our channel Dj nath creation. Next B number 5437, 5437 is multiplied with 1001। तो 1001 को हम कैसे इसे तोड़ के स्प्लिट कर सकते हैं ना, 1000 प्लस 1 में। तो ये 5437 को एक बार मल्टीप्लाई करेंगे 1000 के साथ और एक बार मल्टीप्लाई करेंगे 1 के साथ। Got it? सो 5437 into thousand, 5437 into 1। तो 5437 इंटू थाउजेंड ये मल्टीप्लाई करने से इसका आंसर कितना आया ना, 5437000 इंटू 1 करने से 5437। दोनों का वैल्यू को ऐड कर देंगे तो ऐड करने से कितना आया ना, 5442437, that is our C here fifty four lakh forty two thousand four hundred thirty seven. Got it? Next 824 into 25, ये वाला भी इजी है। 25 को हम क्या कर देंगे, स्प्लिट कर देंगे 20 प्लस 5 में। इतना तक complete. Any doubts dear students? Next number 4 3, okay. So हम वहाँ पर स्प्लिट अप किए थे 824, हम लोग का क्या था 20 प्लस 5 में था, तो 824 को एक बार 20 के साथ मल्टीप्लाइड करेंगे और एक बार 5 के साथ मल्टीप्लाइड करेंगे। 824 into 20, 824 into 5। सो 824 इंटू 20 करने से कितना आया वैल्यू 16480, इंटू 5 के साथ करने से कितना आया 4120। दोनों को जैसे ही हम ऐड कर देंगे तो ऐड करने से कितना आया 20,600।
Okay, got it. Next number D, 4275 into 125। तो इसे हम स्प्लिट अप मेथड में डिवाइड कर देते हैं 125। तो 4275 एक बार मल्टीप्लाई होगा 100 के साथ, एक बार होगा 20 के साथ और एक बार होगा 5 के साथ। 4275 into 100, 4275 into 20, 4275 into 5। Okay, so 4275 into 100 करने से कितना आया? 4275 0 0। 4275 into 20 करने से कितना आया? 85,500। 4275 into 5 करने से कितना आया? 21,375। तीनों को ऐड कर देंगे, ये तीनों वैल्यू को ऐड कर देंगे तो वैल्यू कितना आया? That is five lakh thirty four thousand three hundred seventy five. I hope you got it, समझ में आ रहा है बच्चों। Next E number, don't forget to subscribe our channel Dj Nath Creation. Next 35 and 504। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इजी करने के लिए 500 को राउंड अप कर दे रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा, 500 प्लस 4। तो मैं 35 को एक बार मल्टीप्लाई करूँगा 500 के साथ और एक बार करूँगा 4 के साथ। ओके, अगर तुम चाहो तो ये 35 को भी स्प्लिट कर सकते हो 30 प्लस 5 में, एंड 504 को एक बार मल्टीप्लाई करोगे 30 के साथ और एक बार 5 के साथ, ऐसे भी कर सकते हो। बट इस बार हम थोड़ा यूनिक कर दे रहे हैं, थोड़ा ऑपोजिट कर लेते हैं। 500 प्लस 4, तो 35 को एक बार मल्टीप्लाई करेंगे 5 के साथ और एक बार करेंगे 4 के साथ। कोई भी प्रोसेस में करो, कोई भी गलती नहीं है, मार्क्स मिलेगा ही। सो 500 इंटू 35, 4 इंटू 35, तो 500 इंटू 35 मल्टीप्लाइड करने से कितना आया? 17,500, 35 इंटू 4 करने से 140। दोनों को ऐड करेंगे वैल्यू तो कितना आया? 17,640। ओके, सो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में नंबर 5 डिस्कस करेंगे बच्चों। आज के लिए इतना ही, and don't forget to subscribe our channel Dj Nath Creation. अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो।